हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगा कि आप लोग बहुत अच्छे हैं। तो मैं गजेंद्र शर्मा एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Adda247 CUET के इस परिवार के अंदर। आप लोग बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे थे सर एप्लीकेशन डेट का, वो तो आप सभी के लिए पता लग ही गया है कि भैया एप्लीकेशन फॉर्म्स आप लोगों के आने वाले हैं नाइनटीन्थ को या और नाइनटीन्थ के आसपास, यह आप लोगों के लिए ऑफिशियली बता दिया गया। अब ऑफिशियली आप सभी के लिए और भी बहुत सारी चीजें आ गई हैं कि भैया आप लोगों का एग्जाम के पेपर का डिफिकल्टी लेवल क्या रहेगा, कितने कॉम्बिनेशन आप सभी के होने वाले हैं, कौन सी शिफ्ट के अंदर कितनी शिफ्ट आप सभी की होंगी, ये बहुत सारी चीजें आप सभी के लिए निकल के आ गई हैं। तो इसी पर मैं बात करने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखना, अपने जितने दोस्त हैं फ्रेंड्स हैं सभी को शेयर कर दीजिएगा, जिससे मैक्सिमम लोगों को इसके बारे में पता लग जाए। और लास्ट में आप सभी को बताने वाला हूं एक बहुत अच्छी चीज जिससे आप लोग अपनी तैयारी को जबरदस्त तरीके से कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं। अपने जितने दोस्त हैं फ्रेंड्स हैं सभी को ये शेयर कर दीजिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज आप सभी को पता है कि आपको मैंने अभी बताया था कि भैया यूजीसी के जो चेयरमैन है एम जगदीश कुमार जी, ठीक है बेटा, तो उनके साथ क्या हुआ, यूजीसी के जो चेयरपर्सन है एम जगदीश कुमार जी, उनके साथ एक इंटरव्यू कंडक्ट कराया गया, किसका बेटा, जो इंडियन एक्सप्रेस है उनके द्वारा। तो इन्होंने क्या किया, जो यूजीसी के जो चेयरपर्सन है एम जगदीश कुमार जी, इन्होंने ऑफिशियली अपने ट्विटर हैंडल के ऊपर भी इसको डाला है। तो सबसे बड़ी बात क्या हुई है, बोले सर यहां पे ये हुई है कि इन्होंने काफी चीजों के बारे में खुलासा किया है। जैसे नंबर वन आप सभी के लिए यहां पे इस बार ये लोग क्या कर रहे हैं, हाइब्रिड जो मॉडल है ना उसको पेश करने की कोशिश कर रहे हैं कि भैया स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा परेशान होते हैं, जिसके सब्जेक्ट के अंदर highest number of students applicant होते हैं ना बेटा, तो उस केस में ये लोग क्या कर रहे हैं कि उस सब्जेक्ट का पेपर ऑफलाइन कराने के मोड में भी नजर आ रहे हैं। अब ऑफलाइन मोड जो है ना उसके अंदर क्या होगा, बोला सर ओएमआर शीट है उसके बेसिस पे जैसे नीट का होता है, तो उस तरीके का भी एग्जाम का यहां पे इन्होंने प्रावधान रखा है, हो सकता है मे बी इंप्लीमेंट कर दिया जाए। तो ये सारी चीजें बात चल रही हैं। सेकंड चीज की जब बात की जाती है, देखो यहां पे क्लियर कट इन्होंने लिखा है, the NTA is also working on the ensuring the difficulty level of the CUET UG 2024 is kept as moderate to avoid stress among students, Kumar said. और ये कुमार कौन है, एम जगदीश कुमार। तो इन्होंने बोला कि पेपर मॉडरेट रखना है, ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा तगड़ा कर दिया जाए। इसके बाद में इन्होंने दो तीन चीजें और बताई। देखो क्या लिखा हुआ है यहां पे, इन्होंने बोला गया है कि रूरल जो एरियाज होते हैं ना बेटा, उसके अंदर ये लोग सोच रहे हैं कि भैया इस बार क्या कराया जाए, हाइब्रिड मॉडल पे पेपर हो, जिससे क्या हो कि उनके घर के आसपास उनको मिल जाए और इजीली वो क्या करें, पेपर को दे पाए। देन इसके बाद में इन्होंने क्या बोला गया है कि रजिस्ट्रेशन जो है उनकी डेट्स के लिए भी बोला गया है कि भैया उन्नीस तारीख के आसपास आप लोगों के जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो जाएंगे, या फिर उन्नीस को ही आप लोगों के रजिस्ट्रेशन करा दिए जाएंगे स्टार्ट। अब यहां पे बोला गया क्या, देखिए, according to senior officials in NTA और UGC, third edition of the exams schedule to be held, इस आपको पता है कि पंद्रह से इकतीस के बीच में आप लोगों का एग्जाम है वो कंडक्ट कराया जाएगा। और यहां पे सबसे बड़ी बात पता है क्या किया गया है, इन्होंने नंबर ऑफ जो सब्जेक्ट्स है ना उनके अंदर भी चेंज कर दिया है, शिफ्ट्स के अंदर चेंज कर दिया है, ये इन्होंने ऑफिशियली यहां पे स्टेटमेंट में बता दिया है। अब इन्होंने क्या बोला गया है, देखो यहां पे UGC chairperson M Jagdish Kumar said that for the subject With higher registrations, the test will be conduct using OMR sheet instead of the computer based test format. यानी कि ये लोग क्या करेंगे बेटा, आप सभी के जो एग्जाम से सबसे पहले फॉर्म फिलिंग आप लोग कर दोगे, उसके बाद में ये लोग चेक करेंगे कि किस सब्जेक्ट के लिए सबसे ज्यादा एप्लीकेशंस आई हैं, उसके अकॉर्डिंग ये लोग क्या करेंगे, उस पेपर को ऑफलाइन कराने के पूरे मूड में नजर आ रहे हैं। और कैसे होगा, ओएमआर शीट के बेस पे, यानी कि ऑफलाइन पेपर लिखना है। मैं तो यहां बोलूंगा कि साइंस के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत मौका है, क्योंकि पिछली बार लैंग्वेज, जीटी, साइंस के जो सब्जेक्ट्स थे वो ऊपर रहे थे, यानी कि सर हो सकता है ओएम, ओएमआर पे पेपर आप लोगों को लिखना पड़े, क्योंकि नीट का पेपर तो आप लोग देते ही हो, तो आपको पता ही है। ठीक है बेटा। अब इन्होंने क्या किया है यहां पे, ठीक है, और इन्होंने क्या किया, वर्किंग कर रही है एनटीए की भैया डिफिकल्टी जो लेवल है वो मॉडरेट रखा जाए, ऐसा नहीं कि हाई पे पहुंचा दिया जाए। ठीक है बेटा। और यहां पे बोला गया है कि जो आप लोग ओएमआर शीट पर ये सारी चीजें करने वाले हो उसके लिए ये लोग क्या कर रहे हैं, वहां पे सेंटर से उनको स्टैब्लिश करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। अब इन्होंने क्या बोला है, देखो आप लोगों के जो एग्जाम है तीन शिफ्ट में होंगे। पहली शिफ्ट जो होने वाली है नौ से ग्यारह होगी, बारह से बारह तीस से लेकर दो बजे तक और चार से लेकर साढ़े पांच बजे तक, यानी कि ऑलमोस्ट पहली शिफ्ट को दो घंटे और उसके बाद में फिर डेढ़ घंटा, फिर डेढ़ घंटा इन्होंने यहां पे किया है। और इसके बाद में और देखो इन्होंने क्या किया है कि बोला सर स्टूडेंट क्या करते हैं कि टेन सब्जेक्ट्स को मैक्सिमम ले पा रहे थे पिछली बार तक, लेकिन जब इन्होंने रिपोर्ट निकाली तो मैक्सिमम स्टूडेंट्स बहुत सारे कम थे जिन्होंने पांच और छह लिए थे, सबने ऑलमोस्ट चार के आसपास लिए थे। तो इसलिए इन्होंने क्या किया है यहां पे अब पूरा प्लान बना लिया है कि भैया स्टूडेंट जो है ना मैक्सिमम वो कितना कर सकता है, यहां पे सिर्फ और सिर्फ छह पेपर ले सकता है। ये देखो we will permit student to take only six test paper, जिसके अंदर भी इन्होंने क्या इंक्लूड किया है कि भैया थ्री डोमेन्स ले सकता है, दो लैंग्वेज और एक जर्नल टेस्ट, इन्होंने बता दिया। और इन, जो एनटीए है वो वर्क कर रही है कि इसके ऊपर बेटा यहां पे जो डिफिकल्टी लेवल है उसको मतलब ज्यादा ना करे, सिर्फ मॉडरेट तक यहां पे रखे। ये यूजीसी के चेयरपर्सन ने उनसे मीटिंग के दौरान बता दिया है और ये सारे कंक्लूजन्स उसके अंदर आए हैं। यानी कि बेसिकली अगर मैं बात करूं तो आप लोगों के पास यहां पे क्या है, सिक्स पेपर तक आप लोग चुन सकते हो। subject combination भी बता दिया है कि भैया तीन डोमेन है, एक लैंग्वेज, तीन डोमेन है और उसके अलावा तीन डोमेन के बाद में दो लैंग्वेज है और एक जर्नल टेस्ट है। ये इन्होंने आप सभी के लिए बता दिया है और ये इंपॉर्टेंट अपडेट आप सभी के लिए, तो जितने दोस्त हैं फ्रेंड्स हैं सभी को शेयर कर दीजिए जिससे मैक्सिमम लोगों को इसके बारे में पता लग जाए। सेकंड चीज आप सभी को पता होना चाहिए कि सरस्वती पूजा का टाइम आप सभी के लिए आ गया है, तो अड्डा 24/7 आप सभी के साथ खड़ा हुआ है आप लोगों की तैयारी को जबरदस्त तरीके से करने के लिए, और आप सभी को दे दिया गया है हमारे जितने भी प्रीमियम कंटेंट है उन सभी पे ट्वेंटी परसेंट का ऑफ। जी हां बिल्कुल सही सुना, तो ये आप लोगों का शाम से एक्टिवेट हो जाएगा, तो जाइए इसका फायदा उठाइए और जबरदस्त तरीके से अपनी तैयारी कर लीजिए कि सर अब की बार सिलेक्शन मुझे लेना है, बस खत्म। तो उसके लिए क्या करना है, कूपन कोड यूज करना है वाई फोर एट फाइव और इसको लगा के आप लोग एनरोल कर सकते हो हमारे प्रीमियम बैचेस के अंदर। कैसे एनरोल करना है तो उसके लिए एक, एक सेकंड में मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले आपको क्या करना है बेटा, यहां पे अड्डा 24/7 पे जाना है। जैसे ही अड्डा 24/7 पे जाएंगे बेटा, यहां पे जाने के बाद में पहले लिंक पे जाना है, इसके बाद में ऑल कोर्सेज पे जाना है बेटा। ऑल कोर्सेज पे जैसे ही जाएंगे आप लोग, ऑल कोर्सेज पे जाने के बाद में यूजी एंड पीजी पे जाना है, यूजी पे आना है और इसके बाद में साइंस कॉमर्स आर्ट्स जिस भी स्ट्रीम के उस पर क्लिक कर देना है। और देन जो हमारे लाइव बैचेस हैं ये रहे, तो आप लोग बैच जो भी लेना चाहते हो उस पर क्लिक करिएगा और यहां पे कूपन कोड क्या लगाना है, वाई फोर एट फाइव। क्या लगाना है बेटा, यहां पे कूपन कोड आप सभी को जो लगाना है वो मैंने आप सभी को बता दिया है। कौन सा है बेटा, Y four eight five इसको लगाना है और लगाने के बाद में आप लोग एनरोल कर लीजिए और अपनी तैयारी आज से ही स्टार्ट कर दीजिए using the code Y four eight five. ठीक है बेटा जी, तो thank you so much and bye bye to all. Comment section के अंदर बताइएगा ऑफलाइन की बात सुनने के बाद में कैसा लगा आप सभी को। Thank you and bye bye to all.